हेलो गाइज, आजकल बहुत सारे लड़के-लड़कियां, नौजवान या बुजुर्ग लोग मौज मस्ती में या दिखावे के लिए अपने शरीर पर अलग-अलग तरह के टैटू बनवा लेते हैं, जिसकी वजह से बाद में कुछ लोगों को बहुत परेशानी आती है, जैसे कि आर्मी की भर्ती के लिए या नेवी की भर्ती के लिए या पुलिस की भर्ती के लिए जो नौजवान तैयारी कर रहे हैं उनके शरीर पर कहीं भी टैटू नहीं होना चाहिए। टैटू के साथ एक परेशानी यह भी है कि टैटू बनवाना जितना आसान है उसको हटवाना या मिटवाना उतना ही मुश्किल है, क्योंकि कुछ लोग जब प्यार में होते हैं तो वो अपनी गर्लफ्रेंड का या बॉयफ्रेंड के नाम का टैटू भी बनवा लेते हैं, लेकिन जब उनकी शादी किसी और से होती है तो उनके लिए वो टैटू छुपाना मुश्किल हो जाता है। इसलिए टैटू एक बहुत ही खतरनाक चीज़ है, क्योंकि जब टैटू बनाया जाता है तो टैटू बनाने वाली मशीन इंक को आपकी त्वचा की दूसरी लेयर यानी डर्मिस लेयर में डिपॉजिट कर देती है। जिन लोगों को आर्मी, नेवी, बीएसएफ या पुलिस में भर्ती करनी होती है वो फिर टैटू रिमूव करने के तरीके ढूंढते हैं, जिनके लिए वो तरह-तरह के घरेलू नुस्खे अपनाते हैं, जिनसे हमारी त्वचा को नुकसान के सिवा कुछ नहीं मिलता। क्योंकि कुछ लोग अपनी त्वचा को ब्लेड से खुरच लेते हैं, कुछ लोग चूना या तेजाब लगा लेते हैं और कुछ लोग अपनी त्वचा को बीड़ी या सिगरेट से जला लेते हैं और कुछ लोग तरह-तरह की क्रीम का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन टैटू आपकी त्वचा की दूसरी सतह में मौजूद होता है, इसलिए इन तरीकों से टैटू कभी भी नहीं मिटता, बल्कि आपकी त्वचा और खराब हो जाती है। तो अब आप सोच रहे होंगे कि टैटू मिटाने के लिए क्या करें या टैटू को कैसे हटाएं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको पूरे विस्तार से ये बताएंगे कि टैटू कैसे मिटाया जाता है। लेकिन उससे पहले आपको ये जो लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, इसको दबाकर इस घंटी को जरूर दबा लें ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलती रहे। देखिए दोस्तों, टैटू को मिटाने के या हटाने के अब तक सिर्फ दो ही ऑप्शन है, नंबर एक लेजर से और नंबर दो सर्जरी से। इनके सिवा अब तक कोई भी ऐसी दवाई या कोई भी ऐसी क्रीम या कोई भी ऐसी टेक्निक नहीं बनी जिससे टैटू रिमूव किया जा सके। टैटू को हटवाने के लिए आपको सिर्फ एक अच्छे डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाना होगा। चलिए अब जानते हैं कि टैटू को कैसे हटाते हैं। नंबर एक, अगर हम Laser tattoo removal की बात करें तो लेजर बीम की मदद से टैटू को मिटाया जा सकता है। लेजर रिमूवल मशीन के अंदर दो तरह की वेवलेंथ होती हैं, नंबर एक 532 और नंबर दो एक हज़ार चौंसठ।
एक हज़ार चौसठ वेवलेंथ वाली लेजर सिर्फ और सिर्फ नीले या काले रंग के टैटू को मिटाने के लिए इस्तेमाल की जाती है और 532 वेवलेंथ वाली लेजर लाल रंग वाले टैटू को हटाने के लिए इस्तेमाल की जाती है। आपका टैटू कितने अच्छे से हटाया जा सकता है या उसको कितने अच्छे से साफ किया जा सकता है, ये सब डिपेंड करता है कि आपका टैटू कितना गहरा है, उसमें कितनी ज़्यादा इंक है या कौन सी मशीन है और कौन रिमूव कर रहा है। अगर आपका टैटू ज़्यादा गहरा है तो उसको हटाने के लिए आपको डॉक्टर के पास छः से सात बार अलग-अलग निर्धारित समय पर जाना होगा। Laser tattoo removal मशीन से एक बार में टैटू रिमूव नहीं होता, इसलिए आपको डॉक्टर के पास बार-बार जाकर सेशन लगाने होंगे, उनके बाद ही आपका टैटू साफ हो पाएगा। नंबर दो, अगर हम सर्जरी की बात करें तो टैटू हटाने के लिए प्लास्टिक सर्जरी का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जो लेजर से अपना टैटू नहीं हटवाना चाहते और जो लोग ये चाहते हैं कि एक बार में ही टैटू पूरी तरह से हट जाए, यानी जिन लोगों को जल्दी में टैटू हटवाना होता है वो प्लास्टिक सर्जरी करवाकर टैटू हटवा सकते हैं। इसमें जितना बड़ा आपका टैटू होगा वहां से उतनी ही बड़ी आपकी त्वचा काटकर आपके शरीर से दूसरी जगह की त्वचा काटकर वहां पर लगा दी जाती है। तो दोस्तों, अगर आप भी टैटू से परेशान हैं, आपको सरकारी नौकरी चाहिए या आपको अपनी पुरानी यादें मिटानी है तो आप हमारी वीडियो में बताए गए दो तरीकों से टैटू को हटवा सकते हैं। और आपको टैटू हटवाने के लिए हमेशा एक अच्छे डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाना चाहिए। आपको कभी भी घरेलू नुस्खे नहीं अपनाने चाहिए और ना ही कोई क्रीम इस्तेमाल करनी चाहिए। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को हमारी यह जानकारी पसंद आई होगी। कृपया करके इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।